भारतीय जनता पार्टी एक सहयोगी के तौर पर उनको रखे हुए है।
थोड़ा सा माइक हाथ नीचे कीजिए हाथ थोड़ा।
ग्यारह सीट हम लोगों ने विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए उनको दिया था। चार सीट जीत कर आए, सहयोगी है, सहयोगी के तरह रहे, कोई दिक्कत नहीं। हमने तो कहा जिसको जहां जाना है जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है।
बिहार एनडीए में इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं है, लगातार बयानबाजी चारों घटक दल आपस में ही कर रहे हैं। आपको बता दूं कि वीआईपी सुप्रीमो Mukesh Sahani ने जिस तरीके से बयान दिया था, कहा था कि हमारी बदौलत एनडीए सरकार चल रही है और जब हम अपना जो हाथ है वो पीछे खींच लेंगे तो सरकार गिर जाएगी। उसको लेके जो विवाद है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और जो बयानबाजी है वो लगातार जारी है। कल जिस तरीके से पर्यावरण मंत्री नीरज कुमार बबलू ने भी कह दिया था कि गिदड़ भक्की से हम डरने वाले नहीं हैं और ये गिदड़ भक्की नहीं चलने वाली। उसके बाद मुकेश सहनी ने भी कहा कि गिदड़ भक्की नहीं है, हम अगर चाहेंगे तो कुछ भी कर सकते हैं और छोटे मोटे नेताओं के पे हम बयान नहीं देते हैं। अगर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर हमें कहेंगे तो हम तुरंत अपना समर्थन वापस ले लेंगे। इस पर जब आज हमने बिहार सरकार में मंत्री पंचायती राज सम्राट चौधरी से सवालात किए तो क्या कुछ कह रहे सुन लेते हैं।
हम पूरा सम्मान करते हैं, जो गठबंधन में है उसका सम्मान है, इसमें कहीं दो मत नहीं है।
गौतम जी थोड़ा सा माइक हाथ नीचे कीजिए हाथ थोड़ा।
भारतीय जनता पार्टी एक सहयोगी के तौर पर उनको रखे हुए है। ग्यारह सीट हम लोगों ने विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए उनको दिया था। चार सीट जीत कर आए, सहयोगी है, सहयोगी के तरह रहे, कोई दिक्कत नहीं।
आरजेडी के लिए काफ़ी सॉफ्ट हो रहे हैं, कहीं कोई चांसेस तो नहीं है बिहार में?
नहीं, हमने तो कहा जिसको जहां जाना है जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। देश में नरेंद्र मोदी की सरकार और बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है या करते रहेगी।
जैसा कि आपने सुना, सीधे तौर पे सम्राट चौधरी का कहना था कि मुकेश सहनी स्वतंत्र हैं और अगर उनको ज़्यादा दिक्कत है तो वो कहीं भी जा सकते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। और वहीं उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय जनता दल पूरी तरह से कंफ्यूजन में है, क्योंकि राष्ट्रीय जनता दल को जनाधार नहीं मिला, सत्ता में आ नहीं पाए, इसलिए उस तरह के हरकंडे अपना रहे हैं। रही बात मुकेश सहनी की, तो उनको जो दिल करता है और जो उनका मन करता है वो करे। एनडीए में अभी सब कुछ ठीक है और अगर किसी को दिक्कत है तो वो जा सकते हैं। तो बड़ा बयान सम्राट चौधरी ने दे दिया है और कहा है कि जिन्हें दिक्कत है वो जाए। कल नीरज कुमार बबलू ने भी कह दिया था कि जिन्हें दिक्कत है जाए। अब देखने वाली बात है कि बिहार की सियासत में क्या कुछ निकल के सामने आता है और एनडीए गठबंधन में क्या सब कुछ ठीक रहता है या नहीं। बने रहेगा Live Bihar के साथ, इससे जुड़ी तमाम खबरें Live Bihar देते रहेगा। अभी लेते हैं।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।